बावल के स्कूलों में चलाया गया बसों की जाच का अभियान. गत दो दिन पहले हर्याना के कनीना के नजदीक उनहानी में हुए एक बस हाथसे के बाद जिला प्रशासन हरकत में आ गया है. कल सभी जिलों के प्रशासने का अधिकारियों की मुख्य सचिप के साथ हुई इविजनल मजिस्ट्रेट मनोज कुमार एवं रिवारी के मोटर वहन अधिकारी नरेश कुमार वबावल के पुलिस उपधीक्षक नरेंद्र सांगवान की अगुवाई में आज बावल के काफी स्कूलों में बसों की जाच की गई है. SDM मनोज कुमार के द्वारा बताया गया कि मुख्य सचिप की तरफ से एक पफॉर्मा भेजा गया है, जिसमें सुरक्षित स्कूल वहन पॉलिसी के तहद बसों को जाचा गया है, उनमें बसों के सभी कागजों की जाच की गई है, जिनमें बसों का फिटनेस वर उनका इंश वर फिटनेस प्रमान पत्र अगर पुरा नहीं होता है तो ये कानूनन तोर पर गलत है, आज बावलक्षेत्र के सूरच स्कूल, खंडोडा में स्तित राश्ट्रिय स्कूल वह तिहरा के सी, आर इंटरनेशनल स्कूल और धर्चाना के नजदीक दिल्ली पबलिक स्कूल एव इसके आधार पर मोटर वहन अधिकारी नरेश कुमार ने कुछ बसों को इंपाउंड किया है, जिन में कुल आज 10 बसों को जबत किया गया है, जिन में सरवोदे स्कूल वा दिल्ली पबलिक स्कूल की और राश्ट्रिय स्कूल की बसे शामिल है, जो की इंपाउंड की गई ह इसके अलावा कुछ का चलान किया गया है वही मिली सूचना के अनुसार कुछ बसे अभी भी स्कूल से बाहर थी जिन को स्कूल में बुलाने के लिए आदेश दे दिये गए है भविश्य में भी इस तरह की बसों की सुरक्षत वहान पॉलिसी के तहट जाच की जाती रहेंगी खाबर लिखे जाने तक मोटर वहान अधिकारी नरेश कुमार अपनी टीम के साथ मोर्चा संभाले हुए है जो कनीना सब्डिविजन में हाथ्षा हुआ उन्हानी गाओं के अंदर उसके बाद में जो चीफ सेकरेटरी साब के आदेश आये उन आदेशों के अंतरगत जितने भी प्राइवेट स्कूल या और भी जितने भी स्कूल हैं जिनके अंदर स्कूल बसी जो चल रही है उनकी सभी सिर्ख स्कूल वाहनद पॉसी के अंदर कवर होती है वो सारी परफोर्मा बनाके वो चीज चेक करने का चला गया तो सर किन सकुल में गएं उस्कूल में गया है। आज हमने पांट स्कूल का यह रोष्टर बनाया था। सबसे पहले सूरज स्कूल में गए। राश्ट्रे स्कूल खंडोरा में गए। CR International School, DPS स्कूल और उसके बाद यह अर्याना और सरोव पर पाद के बाद की तोटल कितना हुआ है क्या इन सकुल जो बंद है आज उनको सूचना दी रही थी क्या पहले है तो सर पहले जो बसे मुख्य पर नहीं पुची जो बहारी खड़ी रही उनको क्या आदेश रहेंगा आगे आज शाम तक जितने भी स्कूल हैं जिनकी बसें बहार कड़ी हैं वो भी उनको स्कूल के अंदर लेके आने पड़ेंगी आज जो हमारा रोस्तर का उसमें जितने भी स्कूल बाहर है उनकी उनको बुला के स्कूल बश्वों को चेक करवाना पड़ी है तो हमने बसक्टा आजे जिए अगर भी बुलाएंगे तो इंपाउट क्या इस तरह के चेकिंग आगे भी आगे भी जारी रगी जब तक हमारी सब्डिविजन के सारे के सारे स्कूल कवर नहीं है